नमस्कार, kitchenki ABCD में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ करेले की एकदम से नई और मज़ेदार रेसिपी। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। करेले बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिए हैं दो करेले। इनका जो ऊपर वाला पार्ट होता है, जो नीचे वाला पार्ट होता है, सबसे पहले उसे हम अलग करेंगे। ऊपर से हल्का सा पीला था इसलिए मैंने इसे थोड़ा ज़्यादा काटा है। अब हम इसे जो इसका छिलका होता है इस तरह से चाकू की हेल्प से, नाइफ़ की हेल्प से इसे निकाल देंगे। इसे हल्का सा स्क्रैच करेंगे और फिर बीच से इस तरह से काटेंगे। जो इसमें बीज है उसे इसी तरह से रहने देंगे, बीज के साथ ही हम इसे काटेंगे और यूज़ करेंगे। तो ऐसे काटने के बाद इसके लंबे लंबे से स्लाइस करेंगे। जैसे लंबे लंबे स्लाइस कर लेंगे तो अब हम इसके छोटे छोटे से टुकड़े करेंगे इस तरह से। तो देखिए जो बीज थे उसे भी इसी तरह से साथ में हम काट लेंगे। तो मैंने दोनों करेलों को अच्छे से स्क्रैच कर लिया, उसका इस तरह से छोटा छोटा काट लिया। अब हम इसे निकाल देंगे किसी बाउल में। इसके बाद मैंने लिया है एक प्याज, जिसे मैंने अच्छे से छील लिया। धोने के बाद उसे इसी तरह से सेम जैसे हमने करेला काटा था सेम उस तरह से उसे भी काट लिया। साथ में लिया है एक आलू, जिसे अच्छे से पील कर लिया है। फिर उसके बाद इसके इस तरह से स्लाइस करके बिल्कुल छोटे छोटे से टुकड़े किए हैं। तो सेम मैंने प्याज, करेला और आलू तीनों को सेम चॉप किया है। इसे भी अब हम बाउल में डाल देंगे। तो देखिए तीनों सब्जियाँ बाउल में एक ही बाउल में मिक्स कर दी है। अब हम इसमें डालेंगे बेसन। मैंने यहाँ पे थ्री tablespoon बेसन का यूज़ किया है। पहले हम बेसन थोड़ा कम डालेंगे, उसके बाद जैसे हम इसका पेस्ट बनाएंगे इसे हल्का हल्का पानी डालेंगे। अगर हमें बेसन कम लगेगा तो हम इसमें और बेसन भी डाल सकते हैं। तो थ्री tablespoon बेसन डालने के बाद मैं इसमें डालूंगी कुछ मसाले। सबसे पहले मैं इसमें डालूंगी anardana. अगर आपके पास anardana नहीं है तो आप इसकी जगह आमचूर पाउडर का यूज़ भी कर सकते हैं। मैंने डाला है आधा tablespoon anardana. उसके बाद डाला है हाफ tablespoon नमक, हाफ tablespoon जीरा, हाफ tablespoon धनिया पाउडर। ये सब डालने के बाद अब डाला है 2 पिंच हल्दी। हल्दी से जो कलर pakora में वो अच्छा आएगा। अब इन सब मसालों को और बेसन को इसी तरह से पहले हम हाथ से अच्छे से मिक्स कर लेंगे सब्जियों के साथ। सब अच्छे से सब्जियों के ऊपर कोट हो जाएगा। अब इस तरह से हल्का हल्का स्पून से पानी लेंगे और इसमें डालेंगे। एक साथ ज़्यादा पानी इसमें नहीं डालेंगे। इस तरह से स्पून से एक एक tablespoon लेंगे और इसमें डालेंगे। तो मुझे इसमें हल्का सा बेसन कम लग रहा है तो इसमें डेढ़ से tablespoon और बेसन डालूंगी। तो इसमें हल्का सा और बेसन डाला और एक tablespoon पानी डाला। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बेसन ज़्यादा नहीं होना चाहिए। देखिए इस तरह से ऊपर से कोट हो जाए, बस इतना ही बेसन हमें इसमें डालना है। अब मैंने यहाँ पे लिए हैं पाँच से सात प्याज, छोटे प्याज है इसलिए मैंने थोड़े से ज़्यादा लिए हैं। और इसे इस तरह से हम रफली चॉप करेंगे, हल्का सा मोटा मोटा इसे हम चॉप करेंगे। तो देखिए इसी तरह से हम सभी प्याज को चॉप कर लेंगे बिल्कुल रफली।
तो मैंने प्याज चॉप कर लिया, उसके पाँच से छः कलियाँ ली थी मैंने लहसुन की, जिसे मैंने इस तरह से रफली चॉप कर लिया है। इसी के साथ अब मैं लूँगी दो टमाटर, इसे भी हम इसी तरह से रफली चॉप करेंगे। मैंने यहाँ पे देसी टमाटर का यूज़ किया, इसलिए मैंने दो टमाटर लिए। अगर आप हाइब्रिड टमाटर का यूज़ करें तो इसमें हल्का सा ज़्यादा भी डाल सकते हैं, तीन टमाटर का यूज़ भी आप कर सकते हैं। देसी टमाटर से सब्ज़ी जो है वो जल्दी खट्टी हो जाती है, इसलिए मैंने इसमें दो टमाटर का यूज़ किया है। इसे भी इसी तरह से हम बिल्कुल रफली चॉप कर लेंगे। तो देखिए पाँच से सात प्याज, पाँच से छः कलियाँ लहसुन की और दो टमाटर सभी हमने रफली चॉप करके रख लिए हैं। और जो हमने बैटर बना के रखा था पकौड़ों का, वो भी अब हम फ्राई करेंगे क्योंकि तेल गर्म हो चुका है अच्छे से। जैसे ही तेल गर्म होगा तो हम इसमें छोटे छोटे से पकौड़े डालेंगे। मैंने एक बार में इसमें दस से बारह पकौड़े डाले हैं और गैस की फ्लेम रखी है मीडियम टू लो। जैसे ही ये नीचे से हल्के से फ्राई हो जाएँगे और ऊपर से जो है हल्के हल्के ड्राई हो जाएँगे, उसके बाद हम इसे पलटेंगे। उससे पहले हम इसे नहीं पलटेंगे, अदरवाइज़ जो बेसन है वो जो है उसकी कोटिंग जो है वो निकल जाएगी और जो pakora है वो बिखर जाएगा। तो इसे हल्का सा पहले हम फ्राई होने देंगे। दो से तीन मिनट का इसे इस तरह से हम पलटेंगे। जो बीच में पकौड़े थे उन्हें साइड में कर देंगे और जो साइड वाले पकौड़े थे उन्हें बीच में कर देंगे। इससे जो है पकौड़े जो है वो अच्छे से सभी फ्राई होंगे और अच्छे से सभी कुक होंगे। तो पकौड़े फ्राई करने में हमें कम से कम पाँच से सात मिनट लगेंगे। गैस की फ्लेम रखेंगे मीडियम टू लो। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही तो please like and share my recipe. और अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सबसे पहले सब्सक्राइब माय चैनल. पकौड़ों को बीच बीच में हम चलाते रहेंगे जिससे पकौड़े जो हैं वो सभी तरफ से अच्छे से कुक होंगे। जब तक पकौड़े बन रहे हैं, फ्राई हो रहे हैं, तब तक हम दूसरी साइड लेंगे कढ़ाई। कढ़ाई में डालेंगे एक tablespoon oil और इसे अच्छे से गर्म होने देंगे। मैंने यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल का यूज़ किया, आप किसी भी ऑयल का यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए पकौड़ों में जो कलर है वो भी चेंज हो चुका है, गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं और ये अच्छे से फ्राई भी हो चुके हैं। तो अब गैस की फ्लेम कर देंगे ऑफ और इसे हम किसी प्लेट में निकाल लेंगे। तो देखिए जो हमने कढ़ाई ली थी उसमें भी ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे मसाला। सबसे पहले डालेंगे इसमें जो मोटी वाली मीठी सौंफ होती है वो, उसके बाद डालेंगे जीरा, धनिया। अब हम डालेंगे इसमें चॉप किया हुआ लहसुन और प्याज। प्याज जो है उसे हम फुल फ्लेम में इस तरह से बिल्कुल हल्का सा भुनेंगे, इसे ज़्यादा सौटे नहीं करेंगे। फुल फ्लेम में एक से दो मिनट के लिए इस तरह से चलाएंगे। तो देखिए एक से दो मिनट हो चुके हैं। अब प्याज जो है वो अच्छे से इसमें जो कलियाँ वो सब अलग-अलग हो चुकी है। अब हम इसमें डाल देंगे टमाटर। प्याज बिल्कुल हल्का सा फ्राई करेंगे हम। टमाटर डालने के बाद इसे मिक्स कर लेंगे अच्छे से और अब हम इसमें डालेंगे नमक, जिससे जो टमाटर है वो बहुत ही जल्दी सॉफ्ट हो जाएगा। एक चम्मच नमक, दो पिंच हींग और आधा tablespoon हल्दी पाउडर। जितने भी ingredients हैं वो सब मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप वहाँ पे भी उन्हें चेक कर सकते हैं, उनकी क्वांटिटी कितनी है और क्या-क्या मैंने इसमें यूज़ किया है वो सब आपको इसलिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे सभी चीज़ों को।
ये देखिए पकौड़े हमने एक प्लेट में निकाल के अलग से रख लिए हैं। अब जैसे ही टमाटर जो है वो सॉफ्ट हो जाएगा और इसमें जो है ऑयल सेपरेट हो जाएगा तो हम इसमें डालेंगे सॉस। तो जैसे ही इसमें ऑयल अलग हो चुका है, सेपरेट हो चुका है, तो मैंने इसमें डाली tomato sauce, chilli sauce, soya sauce और हल्का सा पल्प इमली का। इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब लेंगे थोड़ा सा पानी एक कटोरी में और इसमें डालेंगे हाफ टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर। इसे अच्छे से इस तरह से स्लरी बना देंगे। जैसे ही अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो इसे डाल देंगे हम अपनी मसाले में और ये इससे जो है बहुत ही अच्छी सी ग्रेवी बन के तैयार होगी। अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। इस समय पे अब हम गैस की फ्लेम कर देंगे फुल और इसमें एक से दो उबाले आने देंगे। तो देखिए हल्की सी गाढ़ी हो चुकी है और इसमें अच्छे से उबाल भी आ चुका है। तो अब हम इसमें डाल देंगे पकोड़े। ये देखिए सभी पकोड़े इस तरह से इसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जैसे ही ये हल्की सी गाढ़ी हो जाएगी तो अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा और पानी, आधी कटोरी और पानी डालेंगे। गैस की फ्लेम रखेंगे फुल और इसे फिर से एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे और इसमें दो से तीन उबाले आने देंगे। जैसे ही इसमें पानी जो है वो अच्छे से हल्का सा गाढ़ा हो जाएगा, ये देखिए इस तरह से इसे चलाएँगे। जैसे ही ये हल्का सा गाढ़ा होना स्टार्ट हो जाएगा, इसमें उबाले आने स्टार्ट हो जाएँगे तो हम गैस की फ्लेम को कर देंगे ऑफ। देखिए एक से तीस सेकंड के बाद ये अच्छे से गाढ़ा हो चुका है। अब हम गैस की फ्लेम को कर देंगे ऑफ और इसे ढक के पाँच से दस मिनट के लिए इसी तरह से छोड़ देंगे। जितना भी इसमें पानी है वो सब जो है अच्छे से पकौड़ों में सोख हो जाएगा। ये जो पकौड़े हैं वो अच्छे से इसे सोख लेंगे और ये जो सब्जी है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होगी और ड्राई भी हो जाएगी। तो अब हम इसे देखिए बंद करके कवर करके रख लेंगे। देखिए पाँच मिनट के बाद जब हम इसे कवर हटाएँगे तो देखिए आप देख सकते हैं सब्जी जो है वो बिल्कुल अच्छे से ड्राई हो चुकी है, इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है। और जो इसका फ्लेवर था पानी का, इमली का, जो सॉस का फ्लेवर था वो अच्छे से पकौड़ों ने सोख लिया है। इस समय जो पकौड़े हैं वो काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट हो चुके हैं, तो अब बिल्कुल से हल्के से चलाएंगे। तो देखिए हमारी सब्जी बनके तैयार हो चुकी है। आप भी एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और अपने कमेंट जो हैं वो मेरे साथ शेयर करें।